हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंशु आपकी हिंदी टीचर। आज हम लोग क्लास थर्ड का चैप्टर फिफ्टीन मुहावरे पढ़ेंगे। जैसा कि मैं ये आपको पहले भी पढ़ा चुकी हूँ, लेकिन हम लोग को कुछ मुहावरे फ़र्स्ट टर्म में पढ़ने थे और कुछ सेकंड टर्म में। तो इसके पहले भी मैं दोनों टर्म का पढ़ा दी हूँ, फिर से पढ़ा देती हूँ, क्योंकि हमको दोनों टर्म में इसे पढ़ना है। चलिए शुरू करते हैं। अपनी बात को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए कभी-कभी मुहावरों का प्रयोग किया जाता है। इससे भाषा अधिक सुंदर बन जाती है। उदाहरण देखिए, जैसे यहाँ साधारण वाक्य करके दिया गया है, पुलिस को आता देख चोर भाग गया। और यहाँ विशेष वाक्य में देखिए, पुलिस को आता देख चोर नौ दो ग्यारह हो गया, यानी यहाँ पर मुहावरे का प्रयोग किया गया। जैसा आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर पुलिस है और ये, ये चोर का बनाया हुआ है जैसे चित्र। यहाँ दोनों वाक्यों में शब्द अलग है परंतु अर्थ एक ही है। दूसरे वाक्य में नौ दो ग्यारह का अर्थ कोई गिनती या संख्या नहीं है, यहाँ पर इसका विशेष अर्थ है भाग जाना। नौ दो ग्यारह होना एक मुहावरा है। क्या है? यह एक मुहावरा है। मुहावरा शब्दों का ऐसा समूह होता है जिसका विशेष अर्थ होता है। जैसे अनिल अपनी बात नमक मिर्च लगाकर कहता है। यहाँ नमक मिर्च लगाना का अर्थ सचमुच नमक या मिर्च लगाना नहीं है, अपितु इसका अर्थ है बात बढ़ा चढ़ाकर कहना। मुहावरों का अपना विशेष अर्थ होता है। इनके प्रयोग से भाषा रोचक और प्रभावी बन जाती है, यानी मतलब सुनने में अच्छा लगता है और प्रभावी जैसे ज़्यादा असरदार बन जाती है। अब चलिए हम लोग कुछ मुहावरे और उनके अर्थ को देखते हैं। जैसा कि यहाँ आप देख रहे हैं कि ये मैं लाइन खींची हूँ, यानी कि इतना तक हम लोग फ़र्स्ट टर्म में पढ़े थे ये, और इसके नीचे सेकंड टर्म में। ये हम लोग का फ़र्स्ट टर्म का मुहावरा हो गया और यहाँ से सेकंड टर्म का। चलिए मैं सब सारे के सारे मुहावरे पढ़ा देती हूँ। आँख का तारा यानी कि बहुत प्यारा, पीठ थपथपाना, शाबाशी देना, मुंह फुलाना, गुस्सा होना, घी के दिए जलाना, खुशियाँ मनाना, दांतों तले उंगली दबाना, हैरान रह जाना, कान भरना, चुगली करना, आँखों में धूल झोंकना, धोखा देना, हाथ बटाना, मदद करना, लाल पीला होना, गुस्सा करना, भीगी बिल्ली बनना, डर जाना। मुंह में पानी भर आना, ललचा जाना। पेट में चूहे कूदना, बहुत भूख लगना। तरस खाना, दया करना। अब इतना पढ़ लिए, अब हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं। ये सेकेंड टर्म का हम लोग का हो जाएगा। तो हाथ मलना मतलब पछताना, बाग बाग होना बहुत खुश होना, आंखें बिछाना स्वागत करना, वचन देना प्रण करना, सिर पर सवार होना पीछे पड़ जाना, टांग अड़ाना रुकावट बनना, आँख लगना सो जाना, आग बबूला होना बहुत गुस्सा होना, कान पकड़ना अपनी गलती मानना, पीठ दिखाना हार कर भाग जाना, काम तमाम करना मार डालना, छाती से लगाना बहुत प्यार करना। यहाँ हम लोग कुछ मुहावरा देखें। अब चलिए कुछ और देखते हैं मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग, यानी मुहावरों का हम लोग वाक्यों में कैसे प्रयोग करेंगे ये देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए, ये मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग करना। फूला न समाना मतलब बहुत खुश होना। सफाई के लिए प्रथम पुरस्कार पाकर हमारी सारी कक्षा फूली न समाई। सिर चढ़ाना यानी कि बिगाड़ देना। पुलकित को उसकी नानी जी ने बहुत सिर चढ़ा रखा है, वे उसकी हर जिद पूरी कर देती हैं। हवा से बातें करना, तेज दौड़ना। रानी लक्ष्मीबाई का घोड़ा हवा से बातें करता था। पानी पानी होना, बहुत शर्मिंदा होना। परीक्षा में नकल करते हुए पकड़े जाने पर सुधीर पानी पानी हो गया। स्वर्ग सिधारना, मृत्यु होना। नरेश की दादी जी कल स्वर्ग सिधार गई। तो हम लोग पहले तो कुछ मुहावरे और उसका अर्थ जाने और यहाँ पर देखें मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग करना। चलिए अब हम इसका अभ्यास देखते हैं, जिसको मैंने करके ही बता दी हूँ। सही अर्थ पर सही का निशान लगाओ। फूला ना समाना, बहुत खुश होना। कान भरना, चुगली करना। सिर चढ़ाना, बिगाड़ देना। हाथ बटाना, काम में मदद करना। पीठ थपथपाना, शाबाशी देना। चलिए अब हम लोग दूसरे प्रश्न को देखते हैं। मुहावरे और उनके अर्थ का सही मिलान करो, उदाहरण देखो। वचन देना, प्रण करना। छाती से लगाना, बहुत प्यार करना। पीठ दिखाना, हार कर भाग जाना। आग बबूला होना, बहुत गुस्सा होना। कान पकड़ना, अपनी गलती मानना। आँख लगना, सो जाना। काम तमाम करना, मार डालना। अब हम लोग प्रश्न नंबर तीन देखते हैं।
वाक्यों के अनुसार मुहावरे का, मुहावरों का उचित रूप खाली स्थान पर लिखो। जैसे टांग अड़ाना, भीगी बिल्ली बनना, हवा से बातें करना, आँख का तारा, पीठ थपथपाना, नौ दो ग्यारह होना, मुँह में पानी भर आना, पेट में चूहे कूदना, हाथ बटाना। तो वाक्यों, वाक्य में जैसा देखना है और सही मुहावरा उसमें भरना है। जैसे प्रथम आने पर दादी जी ने मेरी पीठ थपथपाई। अनुज अपने माता पिता की आँख का तारा है। मिठाइयाँ देखकर मेरे मुँह में पानी भर आया। भूख के मारे श्रुति के पेट में चूहे कूदने लगे। तुम भी घर के काम में माँ का हाथ बटाओ। दूसरों के काम में टांग अड़ाना अच्छी बात नहीं है। बिल्ली को देख चूहा नौ दो ग्यारह हो गया। शिवाजी का घोड़ा हवा से बातें करता था। शेर को सामने देख अंकित भीगी बिल्ली बन गया। तो आप इस अभ्यास को बुक और कॉपी दोनों में करेंगे। अगर बुक में कर लिए हो पहले से तो दोबारा कॉपी में करेंगे। और मुहावरे में हाथ मलना से लेकर छाती से लगाना तक आप याद करेंगे और कॉपी में लिखेंगे। और मुहावरों का वाक्यों में जो प्रयोग है इसको भी आप लोग पढ़ेंगे और कॉपी में लिखेंगे।